हेलो दोस्तों, Nidhi ki kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे गोभी आलू की मसालेदार सब्जी। फ्रेंड्स, ये रेसिपी आप बनाइए, खुद खाइए, अपने फैमिली को खिलाइए और एंजॉय कीजिए। सबसे पहले हम एक कढ़ाई गरम करेंगे। अब इसमें हम Oil डालेंगे। मैंने मस्टर्ड Oil का इस्तेमाल किया है। अब इसमें हम गोभी चॉप किया हुआ डालेंगे। अब इसे गोल्डन डीप फ्राई हम कर लेंगे। हम इसे लो फ्लेम पे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। अब इसे एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। अब हम Oil थोड़ा और डाल के गरम कर लेंगे। अब इसमें हरी मिर्च, तेज़पत्ता, लाल मिर्च, जीरा डालेंगे और इसको हल्का ब्राउन हम भून लेंगे। अब इसमें हम चॉप किया हुआ प्याज ऐड करेंगे और इसको हल्का सा ब्राउन होने देंगे। अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर सकती हैं। अब इसमें हम हल्दी पाउडर दो चम्मच ऐड करेंगे। अब इसमें हम लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, धनिया पाउडर दो चम्मच और गरम मसाला एक चम्मच करीब में हम इसमें डालेंगे और इसको अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें my channel को। अब इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसको हम अच्छी तरह से भून लेंगे। हल्का भून लेने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे और प्याज को अच्छी तरह से हम पका लेंगे। अब इसमें हम गोभी फ्राई किया हुआ ऐड करेंगे और बॉयल आलू हम इसमें ऐड करेंगे। मैंने पहले से बॉयल आलू करके रख लिया था। अब इसको हम अच्छी तरह से चारों तरफ से मिला लेंगे। हम इसे लो फ्लेम पे पकाएँगे। फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। भाई अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे और इसे हम ढक के पाँच से सात मिनट तक हम इसको अच्छी तरह से पका लेंगे। अब इसमें हम चॉप किया हुआ टमाटर ऐड करेंगे और इसको हम फिर से मिला लेंगे।
अब इसको हम ढक के पाँच मिनट और पकाएँगे ताकि मेरी सब्ज़ी बढ़िया से पक जाए और इसका कलर भी बढ़िया दिखे और टेस्ट भी खाने में बढ़िया लगे। फ्रेंड्स, ये रेसिपी आप बनाइए, खुद खाइए, अपने फैमिली को भी खिलाइए। हम ये सब्ज़ी के साथ रोटी, चावल खाएँगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप देख सकते हैं लगभग सब्ज़ी पक गया। हम इसे पाँच मिनट और लो फ्लेम पे ढक के पका लेंगे। सब्ज़ी पक गया है। अब इसे हम चारों तरफ़ से मिलाएँगे। हम इसे लो फ्लेम पे पका, अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे और इसे पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे हम पका लेंगे। फ्रेंड्स, मेरा वीडियो देखने के लिए।